इस वीडियो में दी हूई जानकारी इंटरनिट से ली गई है। किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस विडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। CutSafe Tablet DT एक सयोजन दवा है जिसका उपयोग विभिन प्रकार के जीवानू संक्रमन के इलाज के लिए किया जाता है। यह सूक्ष्म जीवों के खिलाफ उनकी वृद्धी को रोकने और संक्रमन के आगे प्रसार को रोकने के लिए लड़ता है। यह दस्त को भी रोकता है जो इस दवा के side effect के रूप में हो सकता है। कटसेफ टेबलेट डीटी एक prescription दवा है। इसे नुस्खे के अनुसार लेने की सलाह दी जाती है। इसे भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है। लेकिन बहतर प्रभावकारिता सुनिश्चित करने के लिए इसे एक निश्चित समय पर लिया जाना चाहिए। अनुशन सित्खुराक से अधिक का सेवन न करें क्यूंकि इससे आपके शरीर पर हानिकारक प्रभाव पर सकते हैं। यदि आपको एक खुराक याद आती है तो जैसे ही आपको याद आए इसे ले लें। बहतर महसूस होने पर भी उपचार का कोस पूरा किया जाना चाहिए। उपचार के अचानक बंध होने से दवा की शक्ति प्रभावित हो सकती है। इस दवा के कुछ सामाने दुषप्रभाव मतली, उल्टी, दस्थ, अपच आदी हैं। यदि कोई भी दुषप्रभाव बढ़ जाता है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से परामर्ष करना चाहिए। यदि आप किसी भी अलजी प्रतिक्रिया यानी की चकते, खुजली, सूजन, सास की तकलीफ, आदी का अनुभव करते हैं, तो आपको ततकाल चिकित सा सहायता लेनी चाहिए। इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आप किसी भी स्वास्थि स्थिती के लिए कोई दवा ले रहे हैं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। शराब पीने से बचें क्योंकि इस से इस दवा के साथ अत्यधे को नींदापन हो सकता है। ये आमतोर पर आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को कम नहीं करता है। लेकिन अगर आपको नींद या चक्कर आ रहा है तो आपको गाड़ी नहीं चलानी चाहिए। तेजी से ठीक ह होने के लिए आपको पर्यापत आराम करना चाहिए, स्वस्थाहार भी लेना चाहिए और खूब पानी पीना चाहिए। आपका डॉक्टर आपके शरीर पर दवा के प्रभावों को जानने के लिए कुछ प्रयोगशाला और नैदाने के लिए कह सकता है। विडियो को पूर